हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ बैगन बड़ी और आलू के भरता की रेसिपी जो मैं साथ में बनाने वाली हूँ। इन दिनों तो बढ़िया बहुत ही अच्छे जाता है, आपको पता है,
क्योंकि ये विंटर सीजन चल रहा है, अभी हर घर में ये बढ़िया इजीली मिलता है। और इसके साथ जो मैंने ये करेले के भरता सर्व किए हैं, तो इसके भी रेसिपी आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर चेक कर सकते हो या फिर हमारे चैनल में जाकर भी सर्च करके देख सकते हो।
अब ये देख सकते हो, ये हमने यहाँ पे
दो बैगन को अच्छे से कट करने के बाद इसको अच्छे से हमने यहाँ पे वॉश कर लिया है। फिर इसके ऊपर
ऊपर थोड़ा सा तेल लगाकर इसको हम भून लेंगे। और यहाँ पे मैंने कुछ आलू को बॉईल करने रखा है। अब देख सकते हो यहाँ पे बैगन को थोड़ा सा पलट रही हूँ मैं। पलटते हुए इसको अच्छे से भून लेंगे। दूसरी ओर हमने यहाँ पे आलू भी बॉईल करने रखा है। आप चाहे तो प्रेशर कुकर में आलू को बॉईल कर सकते हो।
प्रेशर कुकर में सिर्फ दो ही सीटियाँ लगाने के बाद आलू बिल्कुल बॉईल हो जाएगा। अब फ्रेंड हमने यहाँ पे राइस के साथ ही बॉईल करने रखा है, क्योंकि हम राइस बना रहे थे घर पे। घर पे हम ऐसे ही राइस के साथ ही आलू को उबाल लेते हैं, तो वही टेक्निक मैं आज आपको बताई हूँ।
थोड़ा सा पलटते हुए मैं इसको अच्छे से भून लूँगी,
और एक बात बताना था फ्रेंड, बैंगन को भुनने के वक्त आँच बिल्कुल सेम ही रखना है।
यानी कि लो तो लो फ्लेम से लो फ्लेम या मीडियम पे मीडियम ही रखना है। लो या मीडियम या हाई ऐसे बढ़ाना और कमाना नहीं है। देखिए हमारा आलू भी हो गया है। अब इसको मैं राइस के अंदर से बाहर निकाल रही हूँ। इसी तरीके से हमारा बैंगन भी भुन चुका है। अब बैंगन के ऊपर के सारे छिलके को हम पील कर लेंगे। इसी तरीके से बैंगन के सारे छिलके को हमको पील कर लेना है। अब चाहे तो गर्मा गर्म बैंगन भूनने के बाद भी आप पानी के अंदर डालकर उसको पील कर सकते हो। मैंने यहाँ पे ऐसे ही पील कर रहा है, पानी इस्तेमाल नहीं किया। आप चाहे तो कर सकते हो।
baingan भूनने के वक्त फ्लेम कम या ज़्यादा नहीं करना है, सेम ही रखना है, क्योंकि baingan नहीं तो कच्चा हो सकता है, baingan सही तरीके से नहीं भुनेगा तब, तो इसीलिए हमको फ्लेम बिल्कुल सही रखना है, सेम ही रखना है। तो इसी तरीके से मैं दूसरे baingan को भी अच्छे से पील कर लिए हूँ। अब देख सकते हो ये हमारा baingan भी, दूसरा baingan भी पील हो चुका है। इसके छिलके आपको दिखाती हूँ, देखिए इस छिलके को हमको फेंक देना है। अब यहाँ से मैं Aloo को निकाल रही हूँ।
मैंने यहाँ पे Aloo को बॉयल होने के बाद भी राइस के ऊपर एक कटोरे में रखा था, क्योंकि गर्मा गर्म Aloo के भरते खाना बहुत ही अच्छा लगता है।
अब देख सकते हो ये मैंने एक कढ़ाई ले लिया, इसमें थोड़ा सा तेल ऐड किया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे बढ़िया, ये घर पे घर की बनाई बढ़िया है। अब बहुत ही इसका स्वाद बहुत ही अच्छा है। इसको धीरे धीरे पलटते हुए हमको भून लेना है, अच्छे से फ्राई कर लेना है। देख सकते हो इसका कलर थोड़ा बहुत चेंज होने लगा है। धीरे धीरे इसको इसी तरीके से हमको भूनते जाना है। ये हो गया हमारा बढ़िया। अब इसी तरीके से इस बढ़िया को भी हम निकाल लेंगे। देख सकते हो ये बिल्कुल भुन चुका है। सारे बढ़िया को इसी इसी तरीके से हम बाहर निकालेंगे। तो इस बढ़िया को अब हम क्या करेंगे, हिमाम दस्ते में अच्छे से इसको कूट लेंगे। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं हरा मिर्च, तीन हरा मिर्च हमने यहाँ पे ऐड किया और स्वाद अनुसार नमक ऐड करना है। अब इसको अच्छे से हिमाम दस्ते की सहायता से अच्छे से कूट लेंगे। दरदरापन इसको लाना है। अब चाहे तो इसको ग्राइंडर के जार पे भी क्रश कर सकते हो, पर बिल्कुल पाउडर जैसा नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरापन इसमें रखना है।
इसी तरीके से हमारा बढ़िया जो है बहुत ही अच्छे तरीके से ये क्रश हो चुका है, आप देख सकते हो। अब देख सकते हो ये हमारा क्रस्ट किए हुए बढ़िया है। अब इसको अच्छे से हम चम्मच के सहायता से मिक्स कर रहे हैं। तो ये हो गया हमारा बढ़िया। अब इसको हम निकाल लेंगे एक परात पे। अब हम दो baingan जो अच्छे से भून चुके थे उसको हम मैश कर लेंगे। अच्छे से मैश करने के बाद इस तरीके से मैश कर लेना है हाथों की मदद से। अब यहाँ पे हमने कुछ बॉयल्ड आलू ले लिया है। इस बॉयल्ड आलू को भी हम अच्छे से मैश कर लेंगे। इसी तरीके से अच्छे से मैश कर लेंगे। अब सारे आलू को हम एक साइड कर लेंगे। हमने यहाँ पे करीब तीन मीडियम साइज़ के प्याज को अच्छे से चॉप कर रखा है। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं स्वाद अनुसार नमक और हरा मिर्च को अच्छे से हम यहाँ पे मसल लेंगे। मिर्च को बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। इसी तरीके से सारा मिर्च को हम यहाँ पे हमने यहाँ पे तीन हरा मिर्च लिया है। अब इसको अच्छे से हाथों की मदद से इसको प्याज के साथ मिक्स कर लेंगे। अब सारा जो बढ़िया और baingan और आलू है इसको साथ में ही हम मिक्स करते जाएंगे। और हमारा जो ये प्याज के मिक्स है उसको भी हम इसके साथ मिक्स कर देंगे।
इसी तरीके से
इसी तरीके से ये जो baingan बड़ी है और Aloo की जो भरता है, ये बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनता है। आप लोग को अगर ये बढ़िया पसंद है तो आप ज़रूर एक बार ये रेसिपी फॉलो कीजिए और ज़रूर बनाइए, बनाकर खाइए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। अब इसको राइस के साथ सर्व कर सकते हो। अब इसमें हम ऐड करेंगे सरसों का ऑयल। सारा अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद हमने यहाँ पे करीब वन टीस्पून सरसों का ऑयल इसमें ऐड किया। अब उसको भी हम अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। अब देख सकते हो ये हमारा भरता बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब एक राउंड शेप दे देंगे और अब चाहे तो ये राइस के साथ सर्व कर सकते हो और या फिर रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हो, बट हमने यहाँ पे राइस के साथ सर्व किया। और फ्रेंड, अगर आपको हमारा ये रेसिपी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ फ्रेंड लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching.